क्या बात है ये लोग इतना तेज तेज क्यों भाग रहे हैं? आज तेज पाल साब का केस शुरू होने वाला है, इस विए तेज तेज भाग रहे हैं ये तेज पाल साब को ना है? शहर के मशूर बेरिस्टर, बहुत ही तेज आदमी हैं, आज कोट में अर्गुमेंट करने वाले हैं, चल, we will take some lesson from him, कुछ सीखने को मिलेगा अब इतना बुरा वक्ता गया कि दूसरों से सीखने पड़ेगा चल तू बोलता तो चल के देख लेते आजा अरे रुक तो सही, आफिस तो बंद कर लूँ, बंद हो गया, चल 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 Your Honor, हर सुबूत, हर गवाह ये साबित कर चुका है केंथोनी बुरूटो का खून इस मासूम दिखने वाले विनेपरब नहीं किया है इस शख्स की उम्र 19 साल है, सिर्फ 19 साल और जो शख्स 19 साल के उम्र में खून करने जितना खतरनाक होसला रखता हो, वो आगे चल कर क्या नहीं कर सकता यार, जिस तरह से इस प्रब्ली प्रोसीकिटर ने इस मासूम दिखने खिलाब जीरा की है, इस चमन को तो बचा ही नहीं सकता वह यार, जिसे कोई नहीं बचा सकता ना, उसे सिर्फ तेजपाल बचा सकता है कोट में हम लोग यूर अनर, प्रोसीकिटर ने मुल्जम के बारे में बिल्कुल सही कर, इसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए सजा ए मौत, यूमर खैद लेकिन इससे पहले कि आप अपना फैसला सुनाएं मैं इस 19 साल के मासूम कातिल के बारे में अधालत को कुछ बताना चाहता हूँ यूर लॉट्शिप विने परब ने साथ साल की उमर में नहरू चाइल गोल्ड मेडल जीता 12 साल की उमर में इंटर स्टेट डिबेट कॉंपेटिशन में फर्स प्राइस हासिल किया 15 साल की उमर में S.S.E. में 1st Class 1st पे पास हुआ और 17 साल की उमर में हायर सेकेंडरी में मैक्स में पूरे स्टेट्स में सबसे ज़्यादा नमबर हासिल किये और जिस एंथनी ब्रेटो का खून हुआ है 12 साल की उमर में उस पर चोरी का पहला इलजाम लगा था 14 साल की उमर में उसने मिनर्वा प्रेटर की बाल टीकेट्स ब्लैक करना शुरू कर दिया था 20 साल की उमर में उसने पहला डाका डाला और 27 साल की उमर तक उस पर कतल के चार इलजाम लग चुके थे और अगर ये खून ना हुआ होता तो आज एक बहुत बड़ा गैंग्स्टर होता ड्रक्स की स्मगलिंग कर रहा होता और देश के दुश्मनों के साथ मिलकर शायद गर्दारी भी कर सकता लेकिन इस ना समझ की वज़त से देश ने एक होनहार गुंडा खो दिया यूर ऑनर यूर लाड़ शिप इस 19 साल के मासूम को मौत की सजा मिलनी ही चाहिए क्योंकि ये जीकर क्या करेगा पांच एक गोल्ड मेडल और जीत लेगा पर लिकर इंजिनियर डॉक्टर या साइंटिस्स बन जाएगा और इन सब को हमारे देश की क्या दोर था यूर लाड़ शिप पर एक बार जिन हालात में खुण हुआ उन हालात में अपने आपको रखका देखियें एन्थनी ब्रेटो इसके घरवालों को सताता था इसकी बहन को छेड़ता था इसने पुलिस में रिपोर्ट लिखाई लेकिन पुलिस ने कोई एक्शन नहीं लिया एक दिन एन्धिन ब करता जो अदालस में बैठा अरभाई करता इसने एंशनी ब्रेट्व का खून कर दिया यौर अधिश्टू गूल या कि अधिश्टू करना एक अच्छे वकील का फर्ज होता है और इसका दामाद है आदर्श इसके ओफिस में काम करता था बेटी से प्यार हो गया प्यार हो गया तो शादी कर ली शादी कर ली तो बगल की पोजीशन असिल कर ली और अज सब कुछ इसके पास यार यह तो अरे सिधी बात है देख इसने जिंदीगी वर तकलिफे उठा उठा कर लाख रुपे हीरिंग के लिए कर इतने पैसे कमाई इसने इसी बेटी से एक बार हां कर वादी और क्रोड रुपे अंदर कर लिये हो गया ना बड़ा का भी लाजमी यार आम नाटिं मोर टू से थैंक और वकील दमाद है कौन है मैं यह कौन है बहुत बड़ा आदमी है तू नहीं समझेगा ओ मैं मतलब तू है पर तू से बिना दे कि शाधी कर लेगा यार तू बड़ा बेखूब आदमी है यह तो अन्रस्टूट सी बात है क्यामीर आदमी की बेटी है तो खुबसूरत होग राज एक बात है यार तू बहुत ही मास्तर आदमी है तू हाई यस माँ अ धिस प्रती इस वर्यू सुस्त लेकिए इप बिष्धिद आपको लेकर दुबारा चाहद आपकर दिखेश चाहद न प्राइगाद बनाते हैं और अच्छाद कॉलरा बनाते हैं हाव स्वीट क्या कर रही है देखिए माफी चाहता हूं ये कबड़ा कितना ही अच्छा क्यों नहों आप ये पैन कर देखिए अरे दाट्स बीटिफॉ या आप ट्राइ कीजे ना एक बापता हूं अगर राज कपुर जिन्दा होते न तो आपको लेकर दुबारा सक्केम्श्यम संदरम बनाते हैं जी मेरा मतलब है कि इन कपुरों के साथ है आप ट्राइ कीजे ना प्लीज ए ओके थैंक्स पैक कर दीजेगे अरे क्या कर रही है आप कमाल जी आपको देख लेते हैं तो कितना नाराज हो जाते हैं कमाल कॉन अमरोई जी पागिजा फिल मनाई जिनोंने रिल क्यों आपको देख कर वो अपने हिरो को डायलोग देदे कि तुम्हारे पाव बहुत ही खुबसूरत है य आप को सामान खरिदा आपको नहीं देख सका पर हम रिली सारी मैंने आपको सेल्समें समझ लेए कोई बात नी बात नी मेरे शकल यहां जी है क्या कोई भी धिनोगा का सकते हैं आज अजा तो आप तो जा रही हैं मगर मैं आपके सिंदेगी मैं बढ़ापे कितरा हूंगा ज जाता है। राज सपने में तु कुछ भी देख ले लेकिन हकीकत में तेजबाल की बेटी से तेरी शादी हो इने सकती। अरे अगर उसकी बेटी से मेरी शादी नहीं हुई ना तो मैं जान देदूगा गाड़ी की नीचे आ जाऊगा उसके। कि आ अर्क लेटा ने बैखर बैठा अब भाई सब कैसे हो गया कुछ निग τηर जा रही थी ना डूटने तूटी होगे जाना कुछ रधिश्ट करने वहां तो आपके यहां चलिए तूंचे में यहां वाद यह ने चलिए दिखे अड़नरा डूइबज दराओ में पिच्छे आपको दुख नहीं रहा है कर रहे हो कर तोड़ रहे हो चोट यहां लगी तो दर्द वहां का से होगा अरे मामूली से चोट था है मैं दो दिन की दवाय लिग देता हूं तुम एक दम ठीक हो जाओगे हैं तुम्हारा नाम बताओ फटा-फटा-फट राज-मलोत्रा यह क्या यह बैसाकी किसलिए चोट मुझे लगी है दर्द मुझे हो रहा है पैसा भर रहा हूं फिर भी पूछ जो भी कदम है, वो तेरी राँ ओ माई गॉड़ आप गई नहीं? आपको क्या हो गया? कोई बात नहीं, थोड़ा से हैरलाइन थैक्चर हुआ है डॉक्टर साब कहते हैं कि पंदरा दिन में ठीक हो जाओगा पंदरा दिन, आप मेरी वज़े से इन पैसाकियों पर, आपकी वज़े से नहीं, मेरा ही कोई पाप आड़े आओगा होगा मेरे नहीं, गाड़ी तो मैं तेज चला रही थी, आपको अपनी गलती का ऐसास हुआ ना? जी सजा भुगतना चाहती हैं आप जी, बिल्कुल, क्या कर सकती हूँ मैं आपके लिए? प्लीज, मुझे निचे टैक्सी तक छोड़ दीए क्या बात कर रहे हैं आप, मैं अपनी गाड़ी में आपको घर समल के, समल के, समल के, हाँ, एक मिनिर, एक मिनिर रुक चाहिए हाँ समल के, रुक चाहिए, रुक चाहिए ममममम मममम ने ने, मैं समाल लोगी आए आए यहीं उपर रहते हाँ जी हाँ अच्छा समल के कोई बाद कापी तक्लिफ उठानी है पड़ी यहाँ वेठी बैचे, बैचे एक मिनिट यह तस्वीर जी, ये मेरे गुरू जी की तस्वीर है मगर मैंने तो आपको इनके साथ पहले कभी नहीं देखा जी, मैंने भी इनको कभी नहीं देखा मगर ये हमारी वकालत के दुनिया के बेताज बाश्चा है इनके केस को स्टडी किये वगर कोई आदमी वकिल बनी नहीं सकता जी मगर आप इनको कैसे जानती ये मेरे डाड़ी है डाड़ी? डाड़ी? पाउ का है? क्या तरह आप? खड़े हो जाए खड़े हो जाए फ्लीज गुरू नहीं तो कम से कम गुरू पुतरी के ही पाउचलू देखे आप ऐसा मत कीजे आप ठीक हो जाएगे मैं आपको अपने डाड़ी से मिलाँगी मैं इनसे मिल सकूँगा? अफ कोस ये विल मीट पी? अफ कोसी विल मीट यू मतलब वाव सुई आप बैठी है ना? प्लीज आज नहीं फिर कभी मैं फिर आउँगी आप अपना ख्याल रखिएगा आओ मैं तुम्हे भाहर लख छोड़ देता हूँ मैं चल जाउँगी नहीं? अरी शूर? ओके थांक्यू बाई आप देखेगा जनाब इस बैसाकी को पकड़के उस बैसाकी के सहारे अगर मैंने आपको अपनी बैसाकी ना बना लिया तो मेरा नाम भी राज नहीं नमस्ते सर्थ वो आप से थोड़ा काम था क्या? वो अप जीवन ससाइटी का केस आप ही लड़ रहे हैं ना? तो? वो केस हमारे खिलाफ है सर हम वही के टेनेंस हैं तो मैं क्या करो? देखिए वैसे भी कोर्ट में केस लड़ने के हमारी ताकत नहीं है और आपके सामनी केस जीतना बहुत ही मुश्किल है अगर इतनी अकल है तो केस क्यों लड़ रहे हो? घर क्यों नहीं खाली करते? घर खाली कर देंगे तो फिर हम जाएंगे कहां? मुझसे पूछके मुंबय आयते हैं अब आप लोग जा सकते हैं से देखिए देखिए ऐसा मत कीजिए वाकिन साब देखिए भगवान ने आपको तो इतना खुछ दे रखा है बैसो के खातिर हमारे सर से हमारी छट मत चीने आप हाथ चोड़ते हैं हम आपके आगे अगर हाथ जोडने है तो मंदिर जाके जोड़िए पर अब तो भगवान भी आपकी कोई मदद नहीं कर सकता है देखिए देखिए बात तो सुनिए एक मिनिर जीजा जी ये लोग आपके पास इतनी आस लेकर आए हैं और आप इनकी मदद करने की जगा इने धुतकार रहे हैं क्योंकि मैंने ऑपजिट पार्टिया केस अपने हाथ में ले लिया है लेकिन गलत लोगों को जितवाना तो ना इंसाफी है अच्छा तो तुम इन इनसाफ दिला दो ना मैं भी देखता हूं आज की तारीक में सच्चाई के लिए सच्चाई के बल्बूते पर कौन लड़ता है है जी जाजी ऐसे एक आदमी को मैं जानती हूं जो आज की तारीक में सच्चाई के बलबूते पर न सरफ लड़ सकता है, जीत भी सकता है आप बेफिक्र रही हैं, आपका घर घर है, कुछ युडिया का खुसला नहीं, जो अपनी घर की सफाई में कोई निकाल कर फेक दे आप देखें, मैं इनकी हीट से हीट बजा दूँगा, वैसे मेरे सामने केस लड़ कोन रहा है मेरे जीजाजी आप अपनी कमपनी को मुझसे क्यों हरवा देना चाहती है तो क्या हुआ, महाभारत में भी तो पांडव अपने भाईयों से लड़े थे और वैसे भी मापुर्शों का यही कहना है कि सच्चाई के लिए कोई भी चीज छोड़ी जा सकती है मगर किसी भी चीज के लिए सच्चाई को छोड़ा नहीं जा सकता आई विल विन दिस केस मिस्टर आनल महात्रे, आप जिस जगह में रह रह रहे हैं वो जगह आपने कब और कितने में खरीदी 1977 में, पचीस हजार रुपए पगड़ी पे मतलब आपने खरीदी नहीं थी उस जगह पे आप किराए पे रह रह रहे हैं मिस्टर वचानी कौन है वो तो बिल्डर है, मेरा मतलब मकान मालिक और उन्हें जगह खाली करने की आपको कितने पैसे की आफर दिये द्यालाक रुपए मतलब दस गोना ज्यादा, जिदे आप में पैसे दिये थे उस है अब महेंगाए भी तो बढ़ गई है सर आखिर आप चाहते क्या मातरे साब घर के बदली घर अचाहिए बत्याज अँप कोड़ कीसे पुंचें टैक्सी में कोड़ पुँछने के बद आपने टैक्सी का क्या किया क्राइदिया और छोड़ झ्यो छोड़ दिया क्यों छोड़ दिया, उस पर कफ़तल她 कने बन गया उसके मालग क्यों ने बन गया ? किराए के टेक्सी का मालिक कैसे बन सकते हैं इस पॉइंट को नोट किया जाए इन्होंने खुद का है कि किराए के चीज का मालिक नहीं बना जा सकता फिर ये किराए के मकान के बदले में मकान कैसे मांग सकते हैं मेरे क्लाइन ने थाई लाग रुपए का ओफर दिया है यह तो इनकी दर्या दिली है मैं तो यह ही चाहूँगा कि मेरे क्लाइन को इंसाफ मिले दाट इस ओल यॉर ऑनर कि डिफेंस को कुछ कहना है राज गॉप गुडलक चल चल छुटी करते सबकी डिफेंस कुछ कहेंगे गटाउप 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 सर मैंसर मलोत्रा आर्यो आर्लाइट हाह हाह इस सर हाह हाह हुआ है पार हुआ है जो पूआ है जो आप अधर आप कि आपकी ठीक नहीं है आप कुछ दवा लीजिए कोटी जट जट फॉर लंच फगेर बाउट बाउट बैच जो राज अगर अंदर है तो बार करना तो नहीं कोशिश करो हम कर सकते हैं नहीं राज तिर को हो क्या ग्यादर को यार मिर को अगर आपको मुंबए से दिली जाना हो तो आप कैसे जाएंगे प्लेन से आपको जाएंपूर उदर कर यह कहा जाता है कि आप डबल पैसे ले लिजे मगर आप किसी टेंट एक्सी बस कर लिए तो आप जाएंगे नहीं क्यों मैंने टिकेट खरीदा है मैं स्टी से क्यों आपके लिए दूसरे प्लैन की वैवस्ता क्यों होने चाहिए क्योंकि एरलाइंस वाले पैसिंजर को बीच सफर में कैसे छोड़ सकते हैं माइल लोर्ड अगर मुंबई से दिनी के वीच की सफर में किसी को मजदार में छोड़ा नहीं जा सकता तो आपने तुन अपनी भावनाओंसे अपनी जजबाद से उसके साथ जूड़ हो ए इननके बजर्गों के घुजरने का घम इनके बेटी की विदाए की यादे इनके बे सामें रख दी जाए तो इनका मौल नहीं चुका सकती है तो फिर किसी भी एक इंसान को पैसे कमाने के लालच में किसी दूसरे इंसान का घर चिनने का अग कैसे दिया जा सकता है और मैं यकीन के सब कर सकता हूं कि आप खुद भी ऐसा नहीं होने देंगे एंडाट सॉल यूरा राज बड़ा बात्राथ भी है यार कोट है यार गले लग जाए वकिल साब आपने सिर्फ यह केस नहीं जीता है बलकि हम सब के बच्चों के घरवांदों को उजड़ने से बचाया है देखी हम इसकी फीज तो नहीं दे सकते लेकिन ये ये थोड़े से पैसे हैं हम सब की द हुआ है पैसो से नहीं तोली जाती मगर फिर भी इस केस की जीत की आदगार के बतोर में ये पास रुपय का नोट रख लेता हूं थैंक यू जैसे आपकी मरसी मेरी पहली कमाई सत्यमेव जैते पर आप यह मुझे क्यों दे रहे हैं इसलिए कि जीत मेरी नहीं तुम्हारे विश्वास की है तुमने इस लड़ाई के लिए मुझे चुना आगे जब भी मैं सच की लड़ाई लड़ूँगा तो तुम्हें याद करूँगा और तुम्हें इसी तरह से मुझे हिम्मत देती रहना राज राज ये रज़त है फ्रीलांस रिपोर्टर अपने प्रोग्राम में अच्छे अच्छे कोट के फैसलों की धजिया उड़ा के रख देता है और रज़त ये है राज मेरा दोस्त होश्यारपूर का सबसे होश्यार वकील मैं चाहता हूँ कि आप इने का इंटर्वी ल अपनी जीत के बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप दरसल ये केस मैंने कानूनी दाओं पेच या किताबों में लिखी दफाओं से नहीं लड़ा ये केस मैंने दिल से लड़ा है और मैं ये मानता हूँ कि जो भी चीज जिन्दगी में दिल से की जाती है वो अकसर कामयाब हो पेटा एक हफते के लिए दिल्ली किया गया मेरा ओफिस केस हार गया वो भी कल के एक छोकरे से डैरी यू शुड़ा बिंदर उसने जो आग्यूमें दी आइमीन जच के सामने जो स्पीच थी अपने जी जाजे भी कुछ नी कर सके डैरी वो आपका सच्चा शागित है एक ल देली लवज यू उसे कल ऑफिस भेज देना मैं इस एक लवे से मिलना चाहता हूं जिसने मेरे अरजुन को हरा दिया यह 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 निचे पीचे मैं जान पर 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 लगते वे तनी खुशी नी हुई होगी जितनी खुशी आपके इस कैबिन में पैर अगते मुझे हुई आयम राज सर राज हा सोनम तुम्हारे बारे बता रही थी बही मुझे भी तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई पैठ चुड़ भाई जी जी सर बिटा कुछ खाओ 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 बिटा नहीं सर वेरा सोमार है सोमार मतलब आयम में आम फास्टिंग सर तुम इन बातों में यक यहां तुम्हारे बहुत तुम केश कमान के लड़ते हो, सर या घंड है सर्यवी आपई थोा कि दिनों से ही 30 में आपके जीते हैं केश की केसे से लेता आया है, यहां तब कि अस्के वहिभी मैं आपके Сबेन सरघार के में शुष लेकर हैं प्हला कर्दा मेरी केसे लेकर मेर जाता हूँ भाई Sir you don't have to give me an offer, you just order me sir I don't believe this Wait a minute, wait a minute कहाँ गया यहाँ से मैं एक social service center चलाता हूँ जहाँ पर गरीब लोगों को ऐसी advice देता हूँ Yes sir वहाँ पर तुम्हारी जैसे होनार और दिल के साफ इंसान की जरूरत है जी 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 है कोई भी आदमी ऐसी बड़ा आदमी नी बन जाता गजब का शुरूर आदमी है यार फोकट महीं काम करना जाता है और ससुरे ने एक बार भी नी पूछा कि बेटे तेरा उपवास है तो दूद पीले फ्रूट खाले अर भाई पानी पूरी लगाना भाई जी साब इससे पहले कि मैं ब्योश हो जाओ और मुझ पे पानी मारना पड़े पानी पूरी खालो तो बैटेरा ना ये लीजे अले एक मुण गड़ी रोख राज बेटा अरण अचल आईयए आईयए आपी पानी पूरी खाये लेकिन तुम्हारा तो आज उप्वास है ना उप्वास है नई उप्वास था लेकिन मुझे मजबूर है तोड़ना पड़ा तोड़ना पड़ा हाँ इस बिचार है गरीब की बीवी भीमार है ओर मैंने जब इसे कहा, कि तुम उझे मदद लेलो, तो उसी नाक कर दी। बड़ा खुद्दार आगनी है, कहता कि मेरी लुट भिक निलूगा। मैंनेसे कहा के अगर तुम खुद्दार हो तो भी खुद्दार हो। आज में तumeरी सारी पारी-पुडिया खा जाउगा। लेकिन तम्हारी बीवी के इलाज के खर्चे का सारा पैसा मैं भर कर दूँगा तुम्हें तुम अकेले नहीं हो दोस्त मैं भी तुम्हारे साथ हूँ मुझे भी लगाना भाया एक प्लेट और सुनो सब ठीक हो जाएगा घबराना बत पच्छीस-थीस लगाना प्लेट है पच्छीस-थीस ऐसा नहीं हो कि इसकी बीवी ठीक हो जाए और हम बिमार पड़ जाए ऐसा न इमानदार और नेख लड़का है मैं सोच रहा हूं कि किस दिन इसको खाने पर बुलाया जाए हां ताट्स ग्रेट लिट्स दू राइट है अरे हान मारो ना भाई यह कौन चाहर रास्टे के बीच में यह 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 क्या कर रहे हैं बस सर मैं अपने क्लाइंट के पास आया अच्छा हमारे महले में भी क्लाइंट ढूंड लिया कौन से घर पर आया थे वह अपना सामने ग्रीन वाला है ना अच्छा आपने चतरवेधी साब कर रहे हैं वह लाल वह तो किसी खुराना साब कर रहे हैं यहां कभी-कभी आते हैं तब ही तो मैं वहां जा रहा हूं अब खीके में इत्मी नान से उनके केसे सैंडल करता रहा है उसके तो बिल्कुल बाजवाले बंगला हमारा है वाउ अब आप हमेशा हमारे नजरों के सामने रहेंगे यही चारा था वैसे भी कल इन से मिलने के बाद मैं भगवान से दुआ कर रहा था कि पता नहीं भगवान इस आप तुम ज़ोगा रुद्धाय रेली यह अचंड जिसके घर पर तुम जा रहे हो वह और झी इस सर बंगवा ।ट यही चारा शाय कर ते कुछ सोचटे सूचे चला जाओगा यू प्लीज के उंस्टा यॉट ग्षॉब सुचस भी आप एस पाइश्टा जरा की बिल्चा आपर क्यों नहीं है सब लोग अंदर कर रहे तुम लोग हां का रेते तुम लोग अब तो पीछे रहते हैं पीछे तुम्हें पांगार पीछे रेने की मिलती हैं आगे रेने की खुराना साब को बोलके चुटी करवा दूंगा सबकी सुबास से फोन कर रहे हैं कोई फोन कर नहीं उठा रहा आप लोग अब करेकड़े मेरा मूग के देख रहे हो बंगला खुलो मैं उनका वकील लूँ और सुनो कोई नोकर है कि नहीं अंदर है उसे कहो कि मेरे नानेवान कर नाम एक खुराना अब मेरा क्या बिगाड़ लेगा जमाना पापा हमने अपने तरफ से कोई कसा नहीं चोड़ी फिर भी अगर केस का फैसला हमारे हाग पे नहीं होता तो हम क्या कर सकते हमेशा जीत हमारी हुए एक आदी हार से क्या फरक पर अरे सवाल हार या जीत का नह नहीं तो केस हार जाएंगे बेटा राज लगता किसी जबर्दस केस की डिसकेशन चल रही है कई तो मैं कुछ कंट्रीबूट करूं आपका बोलना जुरुरी था क्यों यह किसी चाल का मुकदमा या पार्टनर्शिप डीक की डाफिंग नहीं चल रही है मॉर्डर केस की डि अधिन चल रही है जिसके साथी ने उसके पर जान लेवा आमला किया और उसने अपने सेट डिफेंस में उसका मड़ कर दिया वगर सब्सक्राइब करना जिए क्योंकि जद्ने उसके खिला बहुत अजीब सी राय काम कर लिए क्योंकि वो तीन साल से सजा काट रहा है चोरी क इस केस की सारी हिस्ती मालूम है घुट सारी खबरे रखते हो है सर मैं आपका चेला हूं और चेलों को गुरू की हर बात की खबर रखनी चीए था क्यों कुछ नहीं हो दाराज साब मसला यहां केस चीतने का है इसका हल भी है मेरे पास मेरे पास यह ऐसा सबूत है जिससे आदर्श साहब यह सबूत है और सबूत को जच साब के टेबल के पर रख देना है वह भी बिल्कुल तुमारी तरह रियाक्ट करेंगे और उसके बाद जच साब को सिर्फ एक सवाल पूछना है कि अगर आप जैसी सूजबुज वाला आदमी अगर आपनी जान का खत्रा पा आपनी सोचूगा तो कौन सोचेगा आप एक अप्लाटिक क्या सोच रहे हो राच कुछनी तुम्हें देखकर बच्पन की बात याद आगी मेरे बारे में बच्पन मेरी मां मुझे परियों की कहानी सुनाय करती थी और मैं मां से हमेशा पूछता कि मां क्या मैं कभी किसी प विष्वास तुम्हें इन बातों में विश्वास तकते हो कि तूटे हुए तारे को देखकर जो मांगो मिल जाता है अब तक तो नहीं पता मगर मैंने जो मांगा अगर मुझे मिल जाए तो सबसे पहले तुमको पता लगेगा जले जलो चोटी मेम साब ये डारी राज साब की है लगता है वो इसे भूल गए है अच्छा जी फैंक यू जी मंदे सोना आज आई तो जरूर अपने हमेशा के वक्त पर पर सोना का मूड आज ठीक नहीं था मैंने पूछा सोना का गुस्सा किस बात पर उसकी आखों में दो आसू उभराए कहने लगी वज़ा तो तुम जानते ही हो मैं सब कुछ देख सकता हूं मगर सोना की आखों में आ कि मोहन प्यारे यह समझ लो के शहर के सबसे बड़े वकील तेजबाल फस गए मेरे जाल में आज सुबा से लेकर शाम तक मुझे बेटा-बेटा कहकर जबान नहीं थक रही थी उनकी और मैं अपने दिल में बोल रहा था कि बेटा नहीं बाबुजी दामाद बोलने की आदा डालो अरे दावाल तो तब बनेगा ना जब बेटी मानेगी अरे वो भी मान जाएगी जब पेड़ी इल गया तो फल तो गिरी जाएगा अपनी जोली में ओए राजा मत देख जागते हुए सपने मत देख जा वही रात बहुत हो चुकी है जाके सोजा अरे अभी कहां अभ अभी डोर बेल वजाने वाली होगी बाई बाई हलो यह यह आप अपनी डाइरी हमारे फ्रम हास पर भूलाए थे ओके ओके बाई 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 दो वे यह सोना कौन है सोना के बारे में जाना चाहती हो तो इत्मनान से बैटका सुना होगा क्योंके यह एक लंबी दास्तान है आओ इस्क्यूज मी यह सोना का नहीं मेरा हाथ है हो आम सॉरी पता नहीं यह सोना के बाद निकलते हैं मुझे क्या आये न मुझे क्या हो जाता है बस यू समझ लो के मैं जिंदगी हूँ तो सोना सासे मैं अगर दिल हूँ तो सोना धड़कन मैं अगर प्यास हूँ तो सोना पानी है एक्जेक्टली मैं अगर फूल हूँ तो सोना खुश्बू मैं अगर दर्द हूँ तो सोना आ समझ गई समझ गई आप टीवी है तो वो रि मुघंक्यू जाती है ऑच्छा बहुत मॉहबद करते हैं मॉधत करते हैं य। आ बस य। समयों कि इस नाम के इष्दगर्धी मेरी दुनिया बसी है बहुत सुन्दर दिखने में पढ़ मैं सुन्दर बोलकर बेज़ती मत करो मेरी विंए की नहीं राते कट सकती हैं देखिए मैं फिर कभी उनसे परसनली मिल लूगे मिलवाएंगे ना आप मुश्किल लगता है मागर फिर भी कोशिश करूँगा वैसे सोना जी की एक तस्वीर है मेरे पास देखना चाहेंगी आप जी जरूर हां मेरे सामने मत देखेगा प्लीज क्यों मुझे शरम आती है सोना की तस्वीर इसे आ नहीं घर ले जाकर खोला फोलों से भी नाजुक है मेरी सोना कलियों कलियों हम दाना डालें और मचली न फसे यह तो हो इनी सकता सोना पंखा है मैं हवा हूँ सोना ये है सोना वो है सोना ऐसी है सोना वेसी है सोना तो सिर्फ मेरी एक कलपना है और इस कलपना का हिस्सा इस आएने में खोजने की कोशिश करूं अब शर्माती रहोगी क्या आगे भी पड़ोगी अरे पड़ो तो एक चोटा सा काजल कर ठीका लागा लो मेरी नजरों से अपने आपको देखोगी तो नजर लग जाएगे सोना कैसी है सोना ऐसी है सोना बहुत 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 कुश है